Hello everyone, this is Satpal and you are watching option sailor. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा strangle को एडजस्ट करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका। तो देखिए, कल का जो वीडियो था उसमें मैंने आप लोगों के साथ एक कॉन्सेप्ट शेयर किया जिसमें मैंने आपको समझाया कि इन्वर्टेड ट्रेड्स क्या होते हैं, और मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, इस कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से समझिए, क्योंकि कल जो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ उसमें ये काम आएगा। तो देखिए, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देखिए। ये ऊपर मैंने आपको लिंक दे दिया है, इसमें मैंने एक्सप्लेन किया है कि इन्वर्टेड ट्रेड्स क्या होते हैं। और आज का ये जो वीडियो है जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि एक strangle को किस तरह से एडजस्ट किया जाता है, उसमें ये जो इन्वर्टेड ट्रेड्स का कॉन्सेप्ट है ये आपके काम आएगा। तो ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत जरूरी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले उस वीडियो को देखिए और उसके बाद ये वीडियो देखिए, आपके ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं सीधा आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कि आप किस तरह से एक strangle को एडजस्ट कर सकते हो। तो देखिए, ये मैं आपको ऑप्स्ट्रा की स्क्रीन पर ले आया हूं और अभी चल रही है अगस्त सीरीज। तो अगस्त सीरीज है, ये करंट सीरीज है, ये तो ऑप्स्ट्रा के सिमुलेटर में अवेलेबल नहीं होगी। तो हम जुलाई सीरीज में चलते हैं और वहां पे मैं आपको दिखाऊंगा एक strangle को डिप्लॉय करके, और फिर मैं आपको दिखाऊंगा आप उसको किस तरह से एडजस्ट कर सकते हो। तो चलिए ऑप्शन सिमुलेटर पे चलते हैं। मैं ऑप्शन सिमुलेटर को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और जुलाई सीरीज को लगा देता हूँ। तो एक जुलाई से हम ट्रेड में एंट्री लेंगे और अट्ठाईस जुलाई को एक्सपायरी है। तो देखिए, एक जुलाई को मार्केट कहाँ पे है, फिफ्टीन सेवन हंड्रेड पे। जो निफ्टी का स्पॉट है वो फिफ्टीन सेवन हंड्रेड पे है, that means fifteen seven hundred है, ये एट the money का लेवल है। तो मैं ऑप्शन चेन में चलता हूँ, फिफ्टीन सेवन हंड्रेड है, ये एट the money का लेवल है, और इससे मैं नीचे जाऊंगा और पच्चीस डेल्टा के आसपास का एक पुट ऑप्शन सेल करूंगा और इतने ही डेल्टा का एक कॉल ऑप्शन सेल करूंगा। तो आप देखिए पच्चीस डेल्टा का पुट ऑप्शन आपको कहां पे मिलेगा, ये आप देखिए ये पच्चीस डेल्टा है। तो मैं क्या करूंगा, फिफ्टीन थाउजेंड का एक पुट ऑप्शन सेल कर दूंगा। इसका प्रीमियम है वन फोर्टी नाइन रुपीज, तो इसका एक लोट मैंने सेल कर दिया। तो मैंने ऑलमोस्ट एक पच्चीस डेल्टा का पुट ऑप्शन सेल कर दिया है। इसी तरह से मैं ऊपर जाऊंगा और एक पच्चीस डेल्टा का कॉल ऑप्शन भी सेल कर दूंगा। तो ऊपर की तरफ पच्चीस डेल्टा कहां पे मिलेगा, आ, ये देखिए सोलह थ्री हंड्रेड है, ये चौबीस डेल्टा है, इसका एक लोट मैं सेल कर दूंगा। इसका प्रीमियम है एक सौ अठारह रुपीज, तो इसका भी एक लोट मैंने सेल कर दिया। और अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। इस सेटअप को बोलते हैं strangle. मैंने क्या किया है, एक आउट the money का पुट ऑप्शन सेल कर दिया है और एक आउट the money का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। और अब मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट है वो कितना है, thirteen thousand four hundred rupees का। और मेरी जो रेंज है वो काफी वाइड है। मेरा नीचे की तरफ जो ब्रेक इवन है वो फोर्टीन सेवन हंड्रेड का है और ऊपर की तरफ जो ब्रेक इवन है वो सिक्सटीन फाइव फिफ्टी का है। मतलब एक अच्छी खासी रेंज मुझे मिली है, ऑलमोस्ट एटीन हंड्रेड पॉइंट्स की मुझे रेंज मिली है। तो अगर मार्केट इस रेंज में रहता है तब तो मुझे प्रॉफिट होगा और मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट है वो थर्टीन थाउजेंड प्लस है। और अगर मार्केट इस रेंज को तोड़ के ऊपर या नीचे किसी भी तरफ जाता है तो मेरा लॉस है वो अनलिमिटेड है, मुझे कितना भी लॉस हो सकता है। तो चलिए अब एक एक दिन करके आगे चलते हैं और मैं आपको बताऊंगा आप इस strangle को किस तरह से एडजस्ट कर सकते हो इन्वर्टेड ट्रेड्स की मदद से। जो कल मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाया था इन्वर्टेड ट्रेड्स का, वो आज हम अप्लाई करेंगे। तो एक एक दिन करके मैं आगे चलता हूँ।
तो देखिए अगले दिन मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाता है, मुझे वन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है। उससे अगले दिन मार्केट और ऊपर जाता है, मेरा प्रॉफिट टू थाउजेंड रुपीज़ का है। देखिए दो दिन में मुझे दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। शॉर्ट स्ट्रेडल हो गया या स्ट्रैंगल हो गया, इस तरह के ट्रेड्स की यही खूबी होती है कि यहाँ पे आपको प्रॉफिट है वो जल्दी होता है। वहीं पे जैसे कैलेंडर स्प्रेड हो गया, इस तरह के जो ट्रेड होते हैं ये वोलेटिलिटी स्प्रेड होते हैं, या आयरन कॉन्डोर हो गया, बटरफ्लाइज हो गए, इनमें प्रॉफिट आना एक्सपायरी के पास जब हम पहुंच जाते हैं तब एक कंसिडरेबल प्रॉफिट आना शुरू होता है। इनिशियली प्रॉफिट बहुत ज्यादा नहीं होता है, लेकिन स्ट्रेडल और स्ट्रैंगल में ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको शुरू में भी अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। अगर मार्केट एक रेंज में रहता है तो आपको अच्छा खासा थीटा डीके मिलेगा। तो चलिए अगले दिन देखते हैं। अगले दिन मार्केट थोड़ा सा नीचे आता है और मेरा प्रॉफिट यहाँ पे थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज का हो रहा है। मार्केट फिफ्टीन एट हंड्रेड पे है। उससे अगले दिन मार्केट ऊपर जाता है, सिक्सटीन वन हंड्रेड पे चला गया मार्केट, एक बड़ा गैप अप हुआ है और मेरा प्रॉफिट आप देखिए ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज का हो गया है। ऊपर की तरफ मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे है, fifteen five fifty. Fifteen five fifty के ऊपर अगर मार्केट जाता है तब मुझे लॉस आना शुरू होगा। और मैंने जो स्ट्राइक सेल कर रखी है वो क्या है, सिक्सटीन थ्री हंड्रेड की। तो मतलब सिक्सटीन थ्री हंड्रेड भी अभी दूर है, मार्केट सिक्सटीन वन हंड्रेड पे ही है, तो मैं वेट कर सकता हूं। तो अगले दिन देखते हैं। अगले दिन मार्केट सिक्सटीन टू हंड्रेड पे चला गया। देखिए मार्केट मोमेंटम पकड़ रहा है, मैंने सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है और मार्केट सिक्सटीन टू हंड्रेड पे आ गया है और मेरा प्रॉफिट अब आप देखिए एट हंड्रेड रुपीज रह गया है। तो अगले दिन हम देखते हैं। अगले दिन मार्केट सिक्सटीन वन फिफ्टी थ्री पे आ गया है और मेरा प्रॉफिट है वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ का है। जो पुट ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है उसमें मुझे सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है और जो कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है उसमें मुझे थ्री थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो रहा है। और ये कॉल ऑप्शन में लॉस क्यों हो रहा है, क्योंकि मार्केट ऊपर जा रहा है। तो एक बार हम प्रीमियम्स को देख लेते हैं। तो देखिए पुट ऑप्शन जो मैंने सेल किया था वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में, इसका करंट मार्केट प्राइस कितना है, ट्वेंटी एट रुपीज़। मतलब इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट मुझे अब कितना हो सकता है, ट्वेंटी एट रुपीज़ का। तो इसमें से मैं एग्जिट हो जाता हूं क्योंकि यहाँ पे अब बहुत ज़्यादा प्रॉफिट करने के लिए प्रीमियम नहीं बचा है। तो मैं क्या करूंगा, इसमें से एग्जिट हो जाऊंगा। तो फिफ्टीन फाइव हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है इसमें से मैं एग्जिट हो गया और मार्केट देखिए कहाँ पे है, मार्केट सिक्सटीन वन फिफ्टी थ्री पे आ गया और मैंने सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है। तो अब आप क्या एडजस्टमेंट कर सकते हो, आप इस स्ट्रैंगल को कन्वर्ट कर दीजिए एक स्ट्रैडल में। तो मैं एक स्ट्रैडल में इसको कन्वर्ट कर देता हूं। देखिए ये मैं आज इस तरह का एडजस्टमेंट आपको बता रहा हूं, जरूरी नहीं है कि यही एक एडजस्टमेंट है। एडजस्टमेंट करने के बहुत तरीके हैं स्ट्रैंगल को, लेकिन आज मैं आपको ये खास तरह का एडजस्टमेंट बता रहा हूं, इसलिए मैं स्ट्रैंगल को डायरेक्ट एक स्ट्रैडल में कन्वर्ट कर रहा हूं, क्योंकि मुझे आपको दिखाना है कि हम इन्वर्टेड जाके और किस तरह से एक स्ट्रैंगल को एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं इस स्ट्रैंगल को कन्वर्ट कर दूंगा एक स्ट्रैडल में। और स्ट्रैडल में कन्वर्ट करने के लिए मैंने क्या किया, फिफ्टीन थाउजेंड का जो पुट ऑप्शन मैंने सेल कर रखा था उसमें से मैं एग्जिट हो गया, उसमें प्रॉफिट बुक किया और अब मैं ऑप्शन चेन में जाऊंगा और सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन तो मैंने ऑलरेडी सेल कर रखा था, अब मैं सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन और सेल कर दूंगा। तो देखिए सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है इसका प्रीमियम है थ्री ट्वेंटी एट रुपीज, तो इसका भी एक लोट मैंने सेल कर दिया।
अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। अब ऊपर की तरफ मेरा जो ब्रेक इवन है वो और ऊपर शिफ्ट हो गया है। शुरू में मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे था, सिक्सटीन फाइव सिक्सटी सेवन पे, और अब ये ब्रेक इवन कहाँ पे चला गया है, सिक्सटीन एट सिक्सटी सेवन पे। मतलब मैंने तीन सौ पॉइंट अपने ब्रेक इवन को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया है। अब मैंने मार्केट को और स्पेस दे दी है। मार्केट ऊपर की तरफ मोमेंटम पकड़ रहा था, जो पुट ऑप्शन मैंने सेल कर रखा था उसमें अब कुछ लूज करने को बहुत ज्यादा बचा नहीं था, तो उसमें से मैं एग्जिट हो गया और मैंने अपनी strangle को कन्वर्ट कर दिया एक स्ट्रैडल में। और वो करने से मुझे क्या फायदा हुआ, क्योंकि मार्केट मोमेंटम पकड़ रहा था तो ऊपर मैंने मार्केट को तीन सौ पॉइंट की और स्पेस दे दी है ऊपर जाने के लिए। तो अब एक एक दिन करके आगे चलते हैं। अगले दिन मार्केट सिक्सटीन वन हंड्रेड जहां पे था वहीं है और मेरा प्रॉफिट आप देखिए फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज का हो रहा है। जब आप एक स्ट्रैडल को ट्रेड करते हो तो आपका जो प्रॉफिट है वो strangle से भी बेटर होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो थीटा डिके है वो strangle से ज्यादा होता है, क्योंकि आपने एट the money का कॉल और पुट दोनों सेल कर रखे हैं। तो अगले दिन देखते हैं। अगले दिन मार्केट में कुछ नहीं होता है और मेरा प्रॉफिट है वो फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज का हो रहा है। देखिए इसी की मैं बात कर रहा था, अगर आप एक स्ट्रैडल को ट्रेड करते हो और मार्केट में कुछ नहीं होता है तो आपको थीटा डीके अच्छा खासा मिलेगा, थीटा डीके से आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। उससे अगले दिन देखते हैं। अगले दिन मार्केट और नीचे आता है और मेरा प्रॉफिट है वो फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का हो रहा है। देखिए मार्केट सिक्सटीन थाउजेंड पे है और मेरा नीचे की तरफ ब्रेक इवन का है फिफ्टीन सेवन हंड्रेड, मतलब नीचे की तरफ थ्री हंड्रेड पॉइंट की स्पेस है मेरे पास। देखिए ये एडजस्टमेंट जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूँ, एक कॉन्सेप्ट आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि ये जो एडजस्टमेंट है ये थोड़ा एडवांस लेवल का है, थोड़ा एग्रेसिव एडजस्टमेंट है। तो अगर आप बिगिनर हो तो आप इस एडजस्टमेंट को अभी मत कीजिए, आप पेपर ट्रेड कर सकते हो, लेकिन डायरेक्ट इस तरह के एक एग्रेसिव एडजस्टमेंट में आपको जंप इन नहीं करना चाहिए। तो अगले दिन देखते हैं मार्केट में क्या होता है। अगले दिन मार्केट वहीं पे है और मेरा प्रॉफिट है वो सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज का हो रहा है और देखिए फिफ्टींथ जुलाई हो चुका है। उससे अगले दिन आप देखिए मार्केट में गैप अप हुआ है, market almost sixteen two hundred पे चला गया है और अब मेरा प्रॉफिट है वो टेन थाउजेंड रुपीज का हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे आप अपना प्रॉफिट बुक करके निकल भी सकते हो, क्योंकि आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है उसका ऑलमोस्ट थर्टी थ्री परसेंट आपको प्रॉफिट यहाँ पे मिल रहा है। तो चाहो तो आप यहाँ पे बुक करके निकल सकते हो, लेकिन अगर आप लास्ट तक इस ट्रेड में रुकते हो तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या होता है। अगले दिन देखिए मार्केट और ऊपर जाता है, मेरा प्रॉफिट इलेवन थाउजेंड रुपीज का है। तो मार्केट ऊपर जा रहा है और ऊपर की तरफ मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे है, सिक्सटीन एट सिक्सटी सेवन। और इन प्रीमियम्स को हम एक बार चेक कर लेते हैं। जो कॉल ऑप्शन है उसका प्रीमियम वन फोर्टी वन रुपीज़ है और जो पुट ऑप्शन है उसका प्रीमियम वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। तो अभी कुछ करने की ज़रूरत है नहीं, अगले दिन देखते हैं। अगले दिन देखिए मार्केट में एक बड़ा गैप अप होता है, मार्केट सिक्सटीन फाइव हंड्रेड से भी ऊपर चला गया है और मेरा प्रॉफिट हो रहा है ऑलमोस्ट इलेवन थाउजेंड रुपीज का। तो अब एक दिन और आगे चलते हैं, क्योंकि मेरे पास ऊपर की तरफ स्पेस है, मेरा अपसाइड पे जो ब्रेक इवन है वो सिक्सटीन एट सिक्सटी सेवन का है। अगर मार्केट और ऊपर जाता है और मेरे ऊपर वाले ब्रेक इवन को अप्रोच करता है तब मैं कोई एडजस्टमेंट करूंगा। तो अगले दिन देखते हैं।
अगले दिन मार्केट वहीं पे है सिक्सटीन फाइव हंड्रेड पे और मेरा प्रॉफिट है वो इलेवन थाउजेंड रुपीज़ का हो रहा है। और अगर हम एक बार प्रीमियम को देखें तो ये आप देखिए सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है ये टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ पे ट्रेड हो रहा है और सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है ये सिक्सटी एट रुपीज़ पे ट्रेड हो रहा है। तो अभी हमें कुछ करने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि ऊपर की तरफ हमारे पास स्पेस है। तो अगले दिन देखते हैं। अगले दिन आप देखिए मार्केट में फिर से एक बड़ा गैप अप होता है और मार्केट ऑलमोस्ट सिक्सटीन सेवन हंड्रेड पे चला गया है। देखिए ऊपर की तरफ जो मेरा ब्रेक इवन है वो सिक्सटीन एट फिफ्टी का है और मार्केट सिक्सटीन सेवन हंड्रेड पे आ गया है। मेरा प्रॉफिट है वो अब कम हो गया है, सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज का अब मुझे प्रॉफिट हो रहा है। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इन्वर्टेड जाऊंगा। इन्वर्टेड में क्यों जा रहा हूं कि ये जो ऊपर की तरफ मेरा ब्रेक इवन है इसको मुझे और ऊपर खिसकाना है। नीचे की तरफ तो मेरे पास इनफ स्पेस है, लेकिन ऊपर की तरफ मेरा ब्रेक इवन है अब वो बहुत ज्यादा दूर नहीं है, सिर्फ वन फिफ्टी पॉइंट दूर है। तो मुझे इसको और ऊपर शिफ्ट करना है। तो अब मैं क्या करूंगा, आप ध्यान से देखिए, यहां पे मैं यूज करूंगा इन्वर्टेड ट्रेड्स को। तो मैं यहां पे इन्वर्टेड जाऊंगा। देखिए जो मैंने पुट ऑप्शन सेल कर रखा है थ्री ट्वेंटी एट रुपीज में, ये अब सिर्फ ट्वेंटी एट रुपीज इसमें रह गए हैं, तो इसको मैं बुक कर लूंगा। तो देखिए मैंने थ्री ट्वेंटी एट रुपीज में इसको सेल किया था और ट्वेंटी एट रुपीज इसमें रह गए हैं। तो इसमें मैंने कितना प्रॉफिट कर लिया, थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का। तो इसमें से मैं एग्जिट हो गया। और अब मैं क्या करूंगा, ऑप्शन चेन में जाऊंगा। देखिए सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है, तो अब मैं इन्वर्टेड जाऊंगा। इसका मतलब क्या हो गया, सिक्सटीन थ्री हंड्रेड से ऊपर का मैं पुट ऑप्शन सेल करूंगा। मतलब जो कॉल ऑप्शन है वो इन the money हो रखा है और अब मैं एक इन the money का ही पुट ऑप्शन सेल करूंगा। तो आप देखिए अभी मेरा ब्रेक इवन है वो सिक्सटीन एट थर्टी एट है। तो अब मैं क्या करता हूं, सिक्सटीन थ्री हंड्रेड जिसमें से मैं एग्जिट हुआ हूं, यहां से मैं एग्जिट हुआ हूं, अब मैं ऊपर जाऊंगा और मार्केट कहां पे, सिक्सटीन सेवन हंड्रेड पे। तो मैं सिक्सटीन सेवन हंड्रेड का ही एक पुट ऑप्शन सेल कर दूंगा जिसका प्रीमियम है वन फोर्टी वन रुपीज। तो ये मैं इन्वर्टेड चला गया हूं। देखिए मैंने क्या किया है, सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है और जो पुट ऑप्शन मैंने सेल किया है वो इससे भी ऊपर का है। मतलब अब मैं इन्वर्टेड आ गया हूं, मैंने सिक्सटीन सेवन हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन सेल किया है। और अब आप मेरे पे ऑफ चार्ट को देखिए, ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। अब ऊपर की तरफ मैंने और स्पेस ले लिया है, मेरा जो ब्रेक इवन है ऊपर की तरफ वो अब ऑलमोस्ट सेवनटीन थाउजेंड का हो गया है। मैंने अपने ब्रेक इवन को वन फिफ्टी पॉइंट और ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया है। और अब जो मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है ये बिल्कुल एक स्ट्रैंगल का जैसा ही बनता है। जो शुरू में मैंने ट्रेड लिया था तब इस तरह का मेरा पे ऑफ चार्ट था और अब मार्केट इतना मूव हो चुका है, यूनिडायरेक्शनली मार्केट ऊपर आ रहा है, उसके बाद भी मेरा जो पे ऑफ चार्ट है वो बिल्कुल ऐसा ही बन रहा है। मैंने अपने प्रॉफिट पे भी सेक्रीफाइस नहीं किया है। जब मैंने ट्रेड को इनिशिएट किया था उस टाइम पे मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट कितना था, थर्टीन थाउजेंड रुपीज का, और अब मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है, फोर्टीन थाउजेंड रुपीज का। और तब मेरा ब्रेक इवन क्या था ऊपर की तरफ, सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास मेरा ब्रेक इवन था, और अब मेरा ब्रेक इवन क्या है, ऑलमोस्ट सेवनटीन थाउजेंड।
तो मैंने अपने ब्रेक इवन को भी पाँच सौ पॉइंट ऊपर शिफ्ट कर दिया है और मैंने अपने प्रॉफिट पे सेक्रीफाइस नहीं किया है, मेरा प्रॉफिट भी वन थाउजेंड रुपीज बढ़ गया है। तो इन्वर्टेड ट्रेड्स होते हैं, ये एग्रेसिव एडजस्टमेंट होता है, लेकिन उसका फायदा ये है कि ना आप अपने प्रॉफिट्स पर सेक्रीफाइस करते हो और आप मार्केट से और ज्यादा स्पेस भी ले लेते हो। तो देखिए अब ये पे ऑफ चार्ट बनता है। तो मैंने क्या किया है वो मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं, ध्यान से सुनिए। मैंने ट्रेड को शुरू किया, फिफ्टीन थाउजेंड का पुट ऑप्शन सेल कर दिया और सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया। मार्केट इसके एकदम बीचों बीच था, तो मैंने पच्चीस डेल्टा का पुट ऑप्शन सेल किया और पच्चीस डेल्टा का ही कॉल ऑप्शन सेल किया। तो जब मैंने ट्रेड को इनिशिएट किया तब बिल्कुल सेफ ट्रेड लग रहा था क्योंकि मार्केट बिल्कुल बीच में था, लेकिन उसके बाद मार्केट ने ट्रेंड पकड़ लिया और मार्केट ऊपर आना शुरू हो गया। तो जब मार्केट ऊपर आया तो ये जो फिफ्टीन थाउजेंड का पुट ऑप्शन मैंने सेल कर रखा था इसमें बहुत कुछ बचा नहीं था। इसका प्रीमियम जब ट्वेंटी एट रुपीज हो गया तो मैंने इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया और क्योंकि मार्केट ऊपर जा रहा था तो मुझे सिक्सटीन थ्री हंड्रेड के कॉल ऑप्शन में लॉस हो रहा था, तो मैंने क्या किया, इसमें प्रॉफिट बुक करके और एक सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का ही पुट ऑप्शन सेल कर दिया थ्री ट्वेंटी एट रुपीज में। तो मैंने क्या किया, जो strangle था, जो इनिशियली मैंने strangle ट्रेड किया था उसको मैंने कन्वर्ट कर दिया एक स्ट्रेडल में। लेकिन उसके बाद भी मार्केट रुका नहीं, मार्केट यूनिडायरेक्शनली ऊपर जा रहा था। तो मैंने क्या किया, जो सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का पुट ऑप्शन मैंने सेल किया था थ्री ट्वेंटी एट रुपीज में, इसमें अगेन मैंने फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट बुक कर लिया। जब इसका प्रीमियम ट्वेंटी एट रुपीज हुआ तब मैं इसमें से एग्जिट हो गया और अब मैं इन्वर्टेड हो गया। इन्वर्टेड मतलब मैंने सिक्सटीन थ्री हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था उससे भी मैं ऊपर चला गया और उससे ऊपर का मैंने सिक्सटीन सेवन हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया। क्योंकि मार्केट ऊपर जा रहा था और मेरा ब्रेक इवन है उसको अप्रोच कर रहा था, अगर मार्केट मेरे ब्रेक इवन से ऊपर जाता तो मुझे अनलिमिटेड लॉस हो सकता था। तो उसको काउंटर करने के लिए मैंने क्या किया, मैं इन्वर्टेड चला गया और मैंने जो कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था उससे भी ऊपर के स्ट्राइक का एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया सिक्सटीन सेवन हंड्रेड का। और इससे हुआ क्या, मेरा जो ब्रेक इवन था वो और वन फिफ्टी पॉइंट ऊपर शिफ्ट हो गया। मैंने मार्केट को और स्पेस दे दी वन फिफ्टी पॉइंट ऊपर जाने की और अब ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। तो अब देखते हैं अगले दिन क्या होता है। अभी मेरा प्रॉफिट है वो सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज का है। तो अगले दिन देखते हैं, अगले दिन मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाता है और मेरा प्रॉफिट है वो सेवेंटी फोर हंड्रेड रुपीज का हो रहा है। देखिए मेरा ऊपर की तरफ जो ब्रेक इवन है वो सेवनटीन थाउजेंड पे है। तो अगले दिन देखते हैं, अगले दिन मार्केट नीचे आता है और मेरा प्रॉफिट है वो टेन थाउजेंड रुपीज का हो रहा है। उससे अगले दिन देखते हैं, देखिए एक्सपायरी ऑलमोस्ट आ गई है, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई हो गई है और ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई को मार्केट मेरी प्रॉफिटेबल रेंज के एकदम बीच में खड़ा है और मेरा प्रॉफिट है वो ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज प्लस है। तो लास्ट डे पे देखते हैं क्या होता है। लास्ट डे पे मार्केट और थोड़ा ऊपर जाता है और सिक्सटीन सेवन सेवेंटी पे पहुंच गया है और मेरा प्रॉफिट है वो नाइन्टी थ्री हंड्रेड रुपीज का हो रहा है। तो अगर आप लास्ट डे तक रुकते हो तो आपको ऑलमोस्ट दस हजार रुपए का प्रॉफिट होता है। देखिए जब आपने शुरू में ट्रेड को इनिशिएट किया था उस टाइम पे आपका ब्रेक इवन क्या था, सिक्सटीन फाइव फिफ्टी। अगर मार्केट सिक्सटीन फाइव फिफ्टी के ऊपर जाता तो आपको लॉस होता। मान लीजिए आप इस ट्रेड में कुछ भी नहीं करते तो आपको कितना लॉस होता, मार्केट सिक्सटीन फाइव फिफ्टी से ऑलमोस्ट टू हंड्रेड पॉइंट ऊपर आ गया है। अगर आप कुछ भी नहीं करते तो आपको यहाँ पे दस हजार रुपए का लॉस होता, लेकिन क्योंकि आपने एडजस्टमेंट किए तो आप दस हजार लॉस की बजाय दस हजार रुपए के प्रॉफिट के साथ बाहर निकले हैं।
तो ये ब्यूटी होती है एडजस्टमेंट की। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूँ ये थोड़ा एग्रेसिव है, थोड़ा एडवांस है। तो अगर आप एक बिगिनर हो तो आप इसको पेपर ट्रेड में तो यूज कर सकते हो, लेकिन रियल मनी के साथ अभी आप यूज मत कीजिए। ये कोई अकेला एडजस्टमेंट नहीं है जो आप एक strangle में कर सकते हो, ये थोड़ा एग्रेसिव हो जाता है, थोड़ा एडवांस हो जाता है। तो बिगिनर लेवल पे अगर आप हो तो आप अभी इसको मत कीजिए, आप इसको सिर्फ ऑब्जर्व कीजिए, पेपर ट्रेड कीजिए। लेकिन अगर आपको ऑप्शंस को ट्रेड करते हुए काफी टाइम हो गया है तो आप इसको यूज कर सकते हो। तो चलिए इस तरह से आप एक strangle को एडजस्ट कर सकते हो। आप इन्वर्टेड जाकर और अपने ब्रेक इवन्स को और ऊपर या नीचे की तरफ शिफ्ट कर सकते हो। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.